आम सहनाववतू सहनवभुनक्तू सहवीर्यंकरवावः आप सभी का स्वागत है अभिनंदन है गीता स्वाध्याई किस कक्षा में श्रीमत भगवत गीता के पीसरे अध्याई को हम देख रहे थे कल तक की कक्षा में हमने पीसरे अध्याई के 15 शलोग को परियंत उनका अध्यान किया था स्वाध्याई किया था आज हम 16 वह श्लोक से आरंब करेंगे, किन्तु 15 वह श्लोकों को एक बार देख लेते हैं कि उसमें एक क्या बात कहीं थी, विश्य पर थुड़ी स्थिती आ जाती है पंद्रव श्लोक था कर्म ब्रह्मोद भवम विद्धी ब्रह्माक्षर समुद भवम तस्मात्चर्व गतम ब्रह्मा नित्यम यज्जिय प्रतिष्ठेतम पीछे बात कही थी कि कौन निश्पाप हो सकता है, कौन पाप खाता है, कैसे करना चाहिए, अन आदी कैसे उत्पन्न होते हैं, परजन्ने अर्थात, वर्षा अदी किस प्रकार से, वो पूरा चक्र की बात कही थी तो उन सारे चर्चाओं को केंद्रित करके, यहां एक मुख्य बात कहना चाहते हैं, कि वेदों में जो नियमित कर्म हैं, जिन कर्मों का विधान हैं, अर्थात वेदों में दो प्रकार की स्थितियां मिलती हैं, एक आजियांपरक और एक निशेदपरक, दो प्रकार की स्थ यहीं वेदों में मिलती है यह करना चाहिए और यह नहीं करना चाहिए तो जिसको करना चाहिए उसको कहते है आज्या परक्विधी और जो नहीं करना चाहिए उसको कहते है निशेद परक्विधी तो कहते हैं वेदों में जो कर्मों का विधान है जिस प्रकार के और ये वेद किससे प्रकट हुए है तो कहते हैं साक्षात श्री भगवान से ब्रह्म अक्षरम उससे प्रकट हुए जो अक्षर नाक्षरती इतियाक्षर जिसका क्षरन नहीं होता जो विनाश को प्राप्त न क्योंकि मृत्य उसी की संभव जिसका जन्म हुआ हो जिसका उध्भव हुआ हो उसी को तो कहेंगे कि हाँ एक दिन ये विनाश को प्राप्त हो जाएगा तो करें अक्षर ऐसे अक्षर ब्रह्म से वेद प्रकट होते हैं तो क्या करें तस्मात सर्वगतम ब्रह्माonण सर्वगतम शब्दकार्त कल की खुला था कि सर्वगतम का चूकि गतव को नहीं हो सकता तो उसमें फिर सरवज्जिना होने का दोशा आएगा जो एक देशी हुआ क्योंकि गमन एक देशी का ही संभव है सरव्यापक का गमन संभव नहीं है हाँ उसकी व्यापती तो संभव है क्योंकि जो सरव्यापक है उसकी व्यापती चहूर है ऐसा तो सर्वगता मत्त जिसकी चहूं और व्यापती है इसको सरल शब्दों में कहें तो जो चहूं और लबा लब भरा हुआ है एक उधारन दिया जाता है जैसे रसगुल्ला होता न तो रसगुल्ले में रस और रस में रसगुल्ला दोनों जैसे डूबे हुआ है तो हम सब भी ऐसे ही है परमात्मा हमारे भीतर भी है और बाहर भी है यानि आत्मा के भीतर भी परमात्मा है और अब उससे बाहर जो भी कुछ है सब में परमात्मा है लेकिन सब कुछ परमात्मा ये ठीक में अच्छा एक दोश आता है प्राया है चलो एक छोटा सा निराकरन किये देता हूँ जब हम परमात्मा को सर्वव्यापक सब जगह है ऐसा मानते हैं तो हमारे मन में प्राया कई शंकाय उत्पन होती है लेकिन सबसे मुख्य जो शंका आती है वो ये आती है तो फिर तो परमात्मा मल में भी हुआ तो परमात्मा तो मेला हो गया अरे उसमें सो तो बड़ी दुरुगंदा है क्योंकि मल से तो दुरुगंदी आती है न प्राया है एक प्रश्न खड़ा होता भीतरी एक उहा पोह आती है कि यदि सर्वव्यापक परमात्मा है वो तो मल में भी होगा और यादि मल में परमात्मा है तो भड़ा दुरुगंदी ते परमात्मा तो ऐसे परमात्मा से तो भगवान बचाए ऐसा प्राया आता होगा तो देखो कोई वस्तु मल में भी है मल के भीतर भी है, मल के बाहर भी है या जो भी कुछ है उसके भीतर बाहर चहू हो रहा यह जो दुरगंधी आदी स्थितियां है या यह जो गंदा होने की स्थिति है न यह किसमे संभव है, जो एक देशी और जिसकी कोई स्थिति है या यूँ कहें जिसका कोई आकार है आकार वाली स्थिति में तो यह घटित हो सकता है अब जिसका आकार ही कुछ ना हो निर्गत आताराथ से निराकारा जिसका आकार कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं है उसका आकार बस वो है जैसे अव्यक्त विभू प्रकृति के लिए भी कहा जाता है जब आप सांख्य दर्शन का प्राकतन पढ़ते हैं तो वहाँ पर अव्यक्त विभू ऐसा एक वचन आपको मिलता है महाभारत का उध्धन दे करके वो कहते है महाभारत के शांती पर्व का मोक्ष अध्याय में आपको विभरण मिलता है तो प्रकृति को भी अव्यक्त विभू कहा है परमात्मा को विभू कहा है लेकिन प्रकृति के लिए भी अव्यक्त विभू कहा है अर्था जब प्रकृति अपने मूल घटकों में है सत्व रज तम में वाली स्थिती में हैं तो वह कैसी है वह भी विभू है क्योंकि आत्मा के द्रिश्टिस को वह बहुत बहुत बढ़ी है तो उसको अव्यक्त विभू है ऐसा महाँ पार एक शब्द है बिल्कुल ज्यों करते हैं अब कहें कि जो प्रेकर्टी है क्या वो भी वो तो अव्यक्त ही है अक्यन सूक्ष महें मान लिया लेकिन अव्यक्त है उस रूपी तो परमात्मा को सरव्यापी मानने में उस पर कोई दोश नहीं आता कि वो मेला हो जाएगा वो गीला हो जाएगा वो सूखा हो जाएगा परमात्मा तो बड़ी वस्तू है प अर्थात बहुत सूक्ष्म है बालाद अग्रशताई रपी इत्यादी पीछे हमने देखा था उपनिशद का भी प्रमान देखा था इन्होंने भी कहा था कि बाल के यदि एक हजार हिस्से किया जाएं और उसका भी एक हजारवा उस रूप में यानि दस हजारवा भाग अगर देखें तो सूक्ष्मता को बताने के लिए अब प्राया एक बड़ा वर्ग है वो इस बात को किस रूप में लिलेते हैं कि देखो कुछ तो है ना एक पिछले दिनों एक मानुभाव हैं और उन्होंने कहा कि देखो आयतन किसका होता है कोई वस्तू है तो उसका कुछ तो आयतन होगा ना मैं इहां अगर इस रूप में आप मानो कि जो कुछ है जिसका एक्जिस्टेंस है उसका सबकायत नि अपर कि आपमानो कि कुछ तो होगा तो प्रकृतिकों भी मुझोShow कि उसको नवाला और और कुछ तो है ना वो भी चलो भ़ले यहां सो ओ रहें स्वयम की बुद्धी, स्वयम का विवेक लगाना ही नहीं, मैं इसको उल्जाना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मैं एक बात कह रहा हूँ, ये बहुत गहरे गंभीर विशलेशन का विशय है, ये समाधी में जाकर के जानने का विशय है, इस पर चर्चा सीमित इस्थितियों तक क और कमाल की बात ये है कि वे लोग वीडियो बना रहे हैं जिनका स्वयम का, जो स्वयम मानो ऐसे समझो, उनको ऐसे बताओं कि जैसे मोहमद साब है ना मोहमद साब, तो मोहमद साब के जितने भी फिदाईन होते हैं, वो अलग नहीं जा सकते, आका की बात उनको माननी हैं, अन्याई पूर्वा के समाज में उससे हानी होगी, उससे लाब होगा, उससे कोई मतलब नहीं, जितने मुमिन हैं न बस उनको आका की बात मानी, as it is मानी, क्योंकि आका ने का है भई, और आका जो कहता है, क्योंकि अल्लह भी कब आया, अल्लह का भी अगर देखें, तो अल्लह की सत्ता भी कब स्थापि दूए, जब आका ने कहा, अर्थात मुहम्मद ने कहा, अल्लह उससे पहले अल्लह नहीं था, अल्लह ही तब हुआ, जब मुहम्मद ने बताया कि हां अल्लह है, तो ठीक ऐसी इन लोगों की बीस्थितिय है, परमात्मा निराकार है, लेना चाहिए मतलब एक एक प्रश्न खड़ा होता है कि विद्वान व्यक्ति यदि कुछ कह रहा है तो उससे विचार विमर्ष किया जा सकता है लेकिन जो अविद्वान है या विद्वान बनने के लिए प्रयतन शील हैं ऐसे लोग भी निश्यपुर्व कोई बात कहें जब उस रूप में देखेंगे तो आत्मा भी सूक्ष्म अत्यंत सूक्ष्म उस रूप में मानना चाहिए कि जब आत्मा को भी इन्होंने कहा था नैनम छिंदंति शस्त्राणि नैनम दहति पावका न चैनम क्लेदयांत्यापू आपहा अर्थात कोई जल भी इसको गिला नहीं क सकती कोई वायू सुखा ने सकती तो परमात्मा तो आत्मा से भी सूक्ष्म है हैं इस रूप में तो सरव्यापक मानने से दोश नहीं अपितु सारे दोशों की निवृत्ति होती है बस अंतर ये है कि परमात्मा की सरव्यापकता को समझाने के लिए किसी के पास सटी एक करते हैं तो वहां पर फिर सत्य का अध्यारोप करना भी आवश्यक है अर्थात सत्य बातों को भी रखना आवश्यक है क्योंकि खंडन किया ही तब जाता है जब कहीं सत्य के स्थान पर असत्य को प्रस्तूत किया जाता है तो उसके असत्य को हटाने के लिए वहां पर पहले इसको खंडन करना होता है कि आपकी बाद ठीक नहीं है और उसके बाद में फिर हम सत्य को रखते हैं कि सत्य यह है तो पंद्रवा श्लोक यह है कि जो सर्व व्यापक परमात्मा है ब्रह्म है नित्यम यज्ये प्रतिश्ठितम वो कैसा है परमात्मा सदेव इस्थिर है नित्य है और वो यज्ये में यज्ये कर्मों में सदा इस्थिर रहता है अब परमात्मा सर्व व्यापक है लेकिन कैसे उसकी व्याप्ति को हम जाने कैसे तो पीछे वाले श्लोकों से एक पूरा प्रक्रण चला होँआ रहा था कि नियतम कुरू कर्मत्व कि अपने नियत कर्मों को भी ऐसे करो जैसे यज्जें किया जाता हूं प्रतीक कर्म को यज्जें की भाति करो हूं बिल्कुल समर्पड में आ करके क्योंकि जो भी कुछ कर पा रहे हो ना अरे श्वास प्राण तो यह दूर की बात है मैं हूं यह मेरे होने का जो बोध करा रहा है न यह मूझे यह मैं हूं यह कि यदि परिमात्मा या इसको थोड़ी देर के लिए समझें यदि माल लें अभ्युपगम सिद्धान से कि अभी किसी आत्मा से सारे उपक हैं मन बुद्धी चित अहंकार ये सारे वस्तु तत्व यदि हटा लिए जाएं तो अब आत्मा को ये भी बोधने रहेगा कि मैं हू और ये कि स्थितिया कब कब आती है सुशुक्ति में और प्रलाय में इस रूप तो वहाँ पर ऐसी स्थितिया आती है जब तक प्रलाय अवस्ता होती है तब तक आत्मा केवल परमात्मा की ववस्ता में रहता है इसको स्वायम को कोई बोध नहीं रहता क्योंकि जिन से जिन मूल कणों से महतत्यों से अहंकार बना था, अहंकार का भी विलाय हो जाता है, उसकी भी वो भी प्रलाय को प्राप्त हो गया था तो यज्य प्रतिष्ठितम अब परमात्मा व्यापक है उसकी व्याप्तिया लेकिन कैसे प्राप्त करें उसको कैसे ठीक ठीक जाने, उसकी सर्व व्यापक्ता को हम समझे कैसे, तो यज्य प्रतिष्ठितम, यज्य में, जीवन को यज्य बना लो, प्रतिय कर्म को यज्य बना लो, उसकी प्रतिष्ठा को, उसकी व्याप्ति को जानने लगोगी, इवं प्रवर्तितम चक्रम नानु वर्त यतीह यह अगायू रिंद्रिया या रामो मोगं पार्थ सजीवति देखो आगे यज्यं और यज्य को मुख्य रूप से यानी विद्याओं का जो मुख्य केंद्र गीता का भी हुमने तीसरा ही अध्यायारंब किया है यह सीधही वेद की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले करतव क्या बनता है देखो गीता को पढ़ने का निशेद नहीं है किसी भी शास्त्र को मैं तो कहता हूँ जो अशास्त्र है उसको भी पढ़ने का निश्द में पढ़ो तो सही पढ़ो तुम कोई समस्य नि लेकिन मूल तक भी तो आओ वेद तक पहुँचो तो सही क्योंकि ये सभी शास्त्र किसकी और संखेत दे रहे है वेद की और तो देखे क्या करें एवं प्रवर्तितम प्रवर्तितम चक्रम ये जो चक्र है इस प्रकार का ये किसके द्वारा स्थापित है वेदों के द्वारा क्योंकि पीछे का न ब्रह्मोद भाम विद्धिम ब्रह्म अक्षर ये जो वेद हैं ये ब्रह्म से उस अक्षर ब्रह्म से समुद्भाम उत्पन होएं तो ये जो वेद द्वारा स्थापित चक्र है ना नहीं अनुवर्तयति इहा ना अनुवर्तयति इहा ऐसा पदच्छे दोगा ग्रहन करता है नहीं ग्रहन करता है इहा इस जीवन में यहा जो अगहा आयुहू इसका पदच्छिर करेंगे तो अगहा आयुहू इंद्रिय आरामह ऐसा होगा तो अगहा आयुहू पाप युक्त जीवन है जिसका यानि जिसकी आयू कैसी है पापी है जिसकी आयू ऐसा लेकि निकलके आएगा कि पाप मैं जीवन है जिसका जिसके आयू अघभा है इंड्रिय आरामह और कैसा है इंड्रिय विशों में लगावा निरंतर इंड्रिय आसकते हैं क्या है इनकार्थ देखते हैं करें हे अर्जुन जो मानव जीवन में इस प्रकार वेदो द्वारा स्थापित यज्य चक्र का पालन नहीं करता वह निश्ट्रई कैसा जीवन व्यतित करता है पाप मैं पिछले श्लोकों के आधर पर हमने एक चर्चा की थी कि ये किस और इंगित करना चाह रहे है जीवन कैसा होना चाहिए यज्यम है लेकिन ये क्या कह रहे है अच्छा यज्यम है जीवन का भी इसको भी वह कहा बता रहे है वेदो द्वारा स्थापित प्रवर्तितम एवं चक्रम प्रवर्तित कहां से प्रवर्तित हुआ इसकी प्रवर्ति कहां से हुई तो आदे स्रिष्टी में और आदे स्रिष्टी में तो पिछले श्लोक में कहा था ना कि जिस अक्षर ब्रह्म से सिद्धी जसे यह प्रकट पर यज्यचा क्या है बस्तों कर लेते हैं और ऐसा वेक्टी क्या है केबल इंद्रियों की तुष्टी के लिए व्यर्थ ही जीवित रहता है यहां पर एक छोटी सी चर्चा कर लेता हूं, दो बातें इसमें मुख्य रूप से जिन पर मैं चर्चा करूँगा एक इंद्रियों की तुष्टी के लिए, इंद्रियों की पूर्ती के लिए, इंद्रियों की अनुकुल जो जो व्यक्ति आच्रण करता है उसके विश्य में एक बात आती है, कि उसका जीवन व्यर्त है और यह जो यज्य चक्र है, इसके इन दो बातों पर मैं थूड़ा सा प्रकाश डालूँगा सबसे पहले इसी को ले लेते हैं, कि यह जो इंद्रियों की तुष्टी के लिए, जो भी जीवन जी रहा, उसके जीवन को व्यर्त क्यों रहते हैं कहते हैं अनिक उस्थलों पर हमने पीछे भी देखा कि जो इंद्रिया सकते हैं जो इंद्रिया धीन हैं जो विशयों में लगा हुआ है इत्यादि तो उसको ये हे मानते हैं उसको ये कोई बहुत अच्छा नहीं मानते हैं इसका कारण क्या है तो देखो इंद्रिये ये सब हैं साधन किसके साधन है आत्मा के और साधन किसी सिद्धी के लिए होते हैं अर्थाथ साधनों से किसी लक्ष को प्रात्य किया जाता है लेकिन लक्ष को भूल जाए और साधनों में केवल रवन करता रहे पक्ति को बुद्धिमान कहेंगे कि क्या कहेंगे अब बुद्धिमान केंगे उतर दो जनौब किसी के पास क्वूलом है और वहिकल किस लिए होता है किसी यात्रा की यात्रा को तैयर करनी के लिए सुरक्षित और समय से दोई उद्देश होते हैं किसी वहिकल की अपना निज वहिकल किसी के पास हो वहन हो उसके दो उद्देश होते हैं कि हम सुरक्षित और समय से आवागमन कर सकते हैं तो वहिकल अर्थात वाहन का उद्देश वाहन जो वाहन डूपी जो साधन इसकी सिध्धी किसलिए यात्रा के लिए और कोई यात्रा ना करें बस कहीं पार्क में या कहीं ऐसे स्थान पर जहां कहीं बस केवल घुमादा रहे गूल-गूल-गूल-गूल-गूल भूमा तर्फ वियर्थी घुमादार लए उसको घूंख हो बुर्दीमान कहें ये आपन करें arguing बिल्कुल, ठीक ऐसे ही इस आत्मा को, ये जो साधन मिले नउ, अंतहकरन, इंद्रियाँ, इस जो चोबिस अत्मा सीद एस इस देव कहूं, इनको ठिक ठिक जान करके इनसे प्रतकत उसमें जो अवस्थिती है बस उसी को वो उस रूप में आपवर गनिश्रे साधी रूप में खेटे तो केवल साधनों में ही जो रमन करे और साधनों का उद्देश का ये न जाने तो ऐसे व्यक्ति भले ही चाहे सो वर्ष जिये किसलिए जिये उसके जीवन का उद्देश ही क्या प्राइब आप कह सकते हो ऐसे अभी भी ऐसे व्रिद्ध लोग है जिनकी आयू एक सो पांच एक 110-112 वर्ष तक भी ऐसे अभी मैं भी देखता हुआ आ रहा हूं कि जिनकी मृत्यू 110-112-109 वर्ष में हो रहे हैं अब उनके जीवन में देखे तो हमारे एक मित्र हैं उनके दादा जी का देहांत लगबद 109 वर्ष के आयू में हुआ हम भी उनके अंतेस्टी में गई थे तो जब दादा जी से पूछा जब वो जीवी थे उनके पूछा कि दादा जी आपकी इस आयू का रहस से क्या है तो उनके बताया कि बटा है ऐसे ऐसे मैं केवल एक समय भोजन करता हूं चपाती लेता हूं थोड़ी सी दाल लेता हूं और रातरी में मुनाक का अर्दूद भोजन केवल एक समय करता हूं और चाहे कहीं भी जाओ कुछ भी हो कभी बाहर का बनावा नहीं खाता इसके आतरिफ्त कुछ ne दाता है केवल एक या जिर चापाती लूँगा और इतनी सी डाल लूँगा बस ना को लेसुन चाहिए, क्यार चाहिए, ना अचार चाहिए, दादा जी जीवन की सार्थक्ता सिद्ध होती हुए नजर आती है अच्छा दादा जी ये बताओ आप मरना चाहते हूं क्या बोले ना मरना तो नहीं चाहता ठीक है अब ये प्रशना कि जीवन की सार्थक्ता सिद्ध होते हुए आपको लगती है क्या तो दादा जी ने जो उ कि कोई सार्थक्ता भी हो सकती है मैं नहीं कह सकता है मेरे पोते हैं बच्चे हैं यह इतना सारा इन सब लोगों के लिए और बस यह खुश्ण है बस यह बहुतिक द्रिष्टी से वो ठीक है उतना लेकिन आत्मा की द्रिष्टी से चेतना की द्रिष्टी से उसके पास जो आप उसके उपकरण है जिनसे वो उस लक्ष के और बढ़ सकता था उस पर तो उसका ध्यान ही नहीं तो भली वो 109 वर्ष जी उन्होंने अपने बच्चों क लिए उनका जीवन परिष्टम में रहा सब कुछ है लेकिन उद्देश्य पर तो उनकी द्रिष्टी नहीं रहे ना उसके लिए तो उन्होंने एक पद भी प्रयास नहीं किया ना तो क्या है उसका जीवन वर्ष लाग है यह यज्य चक्र क्या है तो यज्य चक्र को आप ऐ कैसे समझिए जो सारा संसार है न यहीं सारी स्रिष्टी में यज्य हो रहा है यह ज使 vous कैसे संक्ष्यप से समझे बड़े तरलता से समझ मैं इंदेखो इह को कि सान माहन लीजे कपास का पॉधह उगानी के लिए छोटा सा बीज डालता है भूमी उसमें बीज डाला है उसके बाद वो सिचाई कर सकता है उसकी निराई गुडाई कर सकता है उसके आसपास उगने वाले खर्पतवारों को हटा सकता है बीज से पौधा उगना ये प्रक्रिया है ठीक है और उस पौधे से वो कपास के तंतु बनना अर्थात वो सूक्ष्म तत्व कहां से कत्रित हो रहते उसी भूमी में वही पर आप अनेकों प्रकार के पौधे और लगा दीजिए अमरूद आम नीम नीम कुछ भी और वही पर क कपास का पौधा होगा दीजी भूमी एक ही है वातावर्ण एक ही है इस्थितियां एक ही है किसान अर्थात उनको देखभाल करने वाला जो भी है वो भी एक ही है लेकिन यहीं पर कपास के तंतु कहां से आ रहे हैं क्या वायूबनल में सरवत्र कपास के तंतु है उस पोध या आम का जो थोड़ा सा एक आंत्रिक जो रस था वो कपास में क्यों नहीं थोड़ी सी कपास भी मीठी मीठी होती प्रश्ण उठता है ना अब देखो वापस आओ यह तो एक छोटा सा इस्तिति उठा करके छोड़ देता हूँ आप जो अगनी होतर करते हो अगनी होतर करते हैं जब हम बच्चे थे मैं अपनी बता रहा हूँ तो हम यह सोचते थे बताओ जी यह घी खाने को मिलता नहीं और यह कमाल की बात है यह आधा-धा किलो एक इक बार में घी हवन में यूज कर देते हैं और गाव में तो इस बात को ऐसे कह दिया जाता है, खाने को मिल रा तुमसे फुकवालो, ऐसा, लेकिन जब हम वैज्यानिक दृष्टी से, सूक्ष्मता से, या यूं कहूं, गंभीरता से अवलोकन करते हैं, तो हम एक स्थिति को पाते हैं, क्या, पदार्थों का अभाव नह नहीं होता, क्योंकि आपने पीछे भी पढ़ा था, गीता में भी पढ़ा था, दर्शन में भी ये चर्चा आती है, ना सतो विद्यते भावो, कि जो वस्तू है, उसका अभाव नहीं हो सकता, और जो है नहीं उस वो उत्पन्द नहीं हो सकती, की नहीं जा सकती, तो जो वस तो है अर्थात घृत है सुगंदी कारक जो भी औशदियां है पुस्टी कारक जो भी पदार्थ है उस रूप में बलवर्धक जो भी पदार्थ है औशदियां जो भी इस रूप में इनका स्वरूप परिवर्थी तो हुआ है इसलिए तो कहा यज्यों वाई देवों मुखम सबी देवों का मुख क्यों कि अगनी का एक सामर्थ है अगनी की एक इस्थिती है कि ये पदार्थों के सरूप को अत्यत्य छोटे से छोटे कणों में विबाजित करके सारे सृष्टी में सर्वत्र जहां तक उनकी स्थिती हो सकते है वहां तक फैला देती इसलिए कहा कि प्रती दिन दोनों समय प्रती एक मनुष्य को यज्य अगनी होतर आदी करना चाहे इसलिए कहा था अब आप एक और बात कह सकते हो कि भाई अगनी होतर से चहोर कैसे होगा तो देखो। एक लालमिर्च लीजी मैं पराया कहा करता हूं। एक लाल मिर्च को कितने लोगों को ख़ला सकते आप अधिक्तम 10 और दिक्तम है। मैं इसको ऐसे कहता हूं कि एक लाल मिझ्ट को कम से कम मैं कहूं कि 10 विगे या 20 विगे का एक बड़ा होल है बीस विगे भूमी में बड़ा होल बना रखा चार और से वह बंद है और उसमें जितने भी मनुष्य आ सकते हैं वह पूरा लबा लब भर दीजिए अब उस होल के बीचों बीच किसी पात्र में थोड़ी से अगन चाहिए क्यों जी यदी अगनी में पदार्थों को डालने से अगनी होत्र करने से यज्य करने से हवन करने से यदी पदार्थों का नाश होता है तो इस मिर्च का नाश क्यों नहीं होता जब हुआ क्योंकि ये जब की ये मिर्च एक ही मिर्च थी के वल और एक ही मिर्च इतने गुना बढ़ गई उसकी शक्ति उसका सावर्थ इतने गुना बढ़ गया कि एक व्यक्ति को कस्ट देने वाली मिर जब लाखो अगर लाखो कहूं या उससे भी अधिक स्थिती में वहाँ हो तो उन सब को बराबर मत्रम उनकी नाक में से धुए रो आख में से पानी निकाल रही है इससे क्या सिद्ध होता है अगनी हुत्रादी से पदार्थों का अभाव नहीं होता वो नस्थ नहीं होते अपितु विभक्त हो जाते हैं अत्यंत सूक्ष्म कणों में ठीक बस यही यज्ज चक्र चल रहा है सबी पदार्थों को अगनी होतर में नहीं डाला जाता लेकिन जो पधार्थ स्रिष्टी के संतुलान में आवश्यक हैं फिर आचतरजीं अगनी होतर मिर्च क्यों न डालते नमक क्यों नहीं डालाजक। और अन्य मसाले जो जैसे हरा असूखा धनिया है इलाइची है यह सब इलाइची का तो यह दिद्र प्रयोग किया जाता है तो ऐसे पदार्थ क्यों नहीं डाले जाते तो देखो संतुलन के लिए पदार्थ तो उस रूप में देखें तो सत्व को इस रूप में ज zijान परक कहा जाता है तम को इस त्सतित्य के लिए जो महत्य पूर्णा आवश्यक है तो उसका निर्धारन इस रूप में किया गया की केवल इन इन पधार्थों को यज्ञ में डालना चाहिए, अग जो यज्ञ में डाला वो सर्वात्र फैला, अर्थत आकाश में चढ़ा, और जो वर्शा होगी, अब वर्शा से वही आकाश में चड़ेवे सूक्षुमकन पुना वापस आएंगे तो यज्ज के द्वारा आपने जो सरवत्र वायू मंडल में जो भी स्थितियां फैलाई है सूक्षु रूप में गैस कहलीजी जो गैसे हैं तो गैस रूप में जो वायू मंडल में फैला हुआ अब परजन्ने जब इस्थिति होगी वर्षा होगी तो वही नीचे आएंगी भूमी में और जब वर्षा के साथ वो नीचे आएंगे तो अब जो उगने वाली वनस्पतियां और उशदियां वो कैसी होगी अत्यंत शुद्ध इसी को यज्य विज्यान इसी को अगनी होत्र विज्यान और उस रूप में इसी को इन्होंने क्या कहा यज्य चक्र इसी को यह कह रहे है कि जो यज्य चक्र का पालन नहीं करता क्योंकि इसकी संगती तभी लगेगी पीछे कहाता कि जो यज्य नहीं करता यज वह पाप खाता है वह पापी है अब यहां पर एक बात किने की भाई आज़ा जो व्यक्ति है एक इस पश्टता के लिए बटा दिया कि जो केवल इंद्रियों के लिए लगा हुआ है तो वह तो पापी है उसका जीवन तो व्यार्थ है और यज्ज चक्र का जो पालन नही जाया रहा हूँ शायद मैं समझता हूँ कि स्पस्ट हुई होगी इसी ति हुग ठीक है कि सत्रभाश लोग देखिए यस्त्वात्म रती रेव स्याध आत्म तृपतास्ट तृपतास्च मानवह आत्म नियेव चा संतुष्ट संतुष्ट स्तस्य कारियमन विद्यते करें हैं यह तू आत्म रती एव निश्चही जो आत्मा में आनंद लेते वर्था स्वयम में ही जिसकी सिक्षिए है ऐसा एवा निश्चही स्यात जो रहता है आत्मत्रिप्तह और कैसा है आत्मत्रिप्तह तात स्वयम में ही स्वयम से ही प्रकाशित है स्वय महीं से थे च और मानव मनुष्य आत्मनी एवा अपने में केवल अपने में च और संतुष्ट तस्य जो संतुष्ट है उसका कार्यम न विद्यते करतव्य नहीं रहता है एक बात यहां पर आ रही है जो विक्ति आत्मा में ही आनन्द लेता है ता स्वयम में सित रहता है जिसका जीवन आत्म साक्षातकार युक्त है और जो अपने में ही पूर्णतया संतुष्ट रहता है उसके लिए कुछ करणिये नहीं होता अब शुरू शुरू में देख रहे थे तो ऐसा लग रहा था कि से यज लेकिन इस लोग को देखकर कैसा लगता है कि यहां पर कुछ भी ना करने की बात कह रहे हैं महां कर्मन्यता का महां कर्म प्रधान को प्रधानता की स्थिति बता रहे हैं और यहां पर आकर्मन्यता की बात कह रहे हैं इसा प्रायह, प्रथम द्रिश्ट ऐसा हमें लगता है, लेकिन बात को समझे कि क्यों ऐसा कह रहे हैं, इस जो कर्तव्य कर्म हैं न समस्य कर्तव्य कर्म कब तक हैं, जब तक आप आत्म केंद्रित नहीं हो जाते हैं, जब तक आप स्वकेंद्रित नहीं हो जाते हैं, जिस दिन उसके पस्चात ये जो जितने भी और अतिरिक्त कर्तवे करम है न वो कम हो जाते हैं उनके प्रतिय आपका जो कर्तवे पालन है वो कट जाता है क्योंकि आत्मस्यार्थे प्रिथिवीम्त्यजेत एक वचन आता है कि क्या क्या करें जहां पर मान सम्मान ना हो प्रतिष्ठा ना हो जहां पर विद्या और विद्वान ना रहते हो ऐसे स्थान पर वास नहीं करना चाहिए वो पूरी एक उस श्लोक में चर्चा में उस पर पूरे नहीं जाता लेकिन उसके अंतिम भाग है आत्मा स्यार्थे प्रिथिवीम त्याजेत आत्मा के अर्थ अर्थात स्वत्व की सिध्धी के लिए दी पूरी प्रिथवी का भी त्याग करना चाहिए न तो त्याजेत कर लेना चाहिए विदीलिंग का प्रयोग है आपर त्याजेत बिल्कुल कर लेना चाहिए तो यह क्या कह रहे हैं जो आत्मा में अर्थात अपने में ही इस्थित रहता है स्वयम ही को दुर्ग बना लेता है कच्छुए की भाती पीछे पड़ा था ना और स्वयम ही में संतुष्ट हो जाता है स्वयमिंको दुरघवत अक्टमे में इस्थित हो जाता है और अपने में सतूष्ट रहने लगता है क्योंकि आवश्यक्त है नहीं है बहिर मुकी होकर आप चितना सुख ले लीजिए त्रिप्ति नहीं जब आप स्वत्व की सिद्धी के लिए अपने आपको स्वयम को जानने के लिए अस्मी के इस अस्मी इस बोध के लिए जिस दिन आपका प्रथम पग होता ने इस यात्रा की होता अन्य जितने भी कर्तव कर्म है वो फिर उसके प्रति आपका जो एक बहुत ज़्यादा था न तो फिर वानप्रस्थ की विधान क्यों किया जाता फिर सन्यास क्यों लिया जाता और ग्रिहस्ती भी सन्यासी हो सकता है यदि उसकी सितियां योगता है तो यदि करतवे पालन ही सब कुछ है तो ये तो सन्यासी कभी नहीं हो सकता था वाईराग्य के उधित होने पर जो भी अपर और पर वाईराग्य उस वो आगे ब्रिहर चर्चा चलती है लेकिन वाईराग्य के उधित होने पर एक निश्चित अवधी में जिस समय वाईराग्य उधित हो जाए उसी समय क्योंकि वैराग्य उधित होने का भाव किसमे है स्वत्व को सिध्ध करने के लिए अपने आप में अपनी संस्थिती बनाने के लिए सम्यक प्रकार की सिथी संस्थिती तो कह रहे हैं तस्यकारियम नविद्यति उसके लिए अब कुछ करणी करतव नहीं रहता क्योंकि अब इसी को कहते हैं उपनिशद में भी कि यदि इस जीवन में जान लिया तो महान लाव है और यदि नहीं जाना तो महति विनस्थि तो जिसने महान लाव को प्राप्त कर लिया ये उपाक करन ये साधन ये सारी स्रिष्टी ये मनुष्य देह ये सारी विद्यां ये किसलिए थी इसलिए तो थी और उसने उसी को कर लिया तो अब करनी है क्या बचा करतव क्या बचा कुछ भी लेकिन जीवन चनाने के लिए जब तक मानलों जीवन मुक्त हो गया कोई, लेकिन शरीर तो है अभी, अब क्या करें वो शरीर का देह का त्याग कर देगा, ना, तब भी शरीर को चलाने के लिए से भोजन, छादन, मलत्याग, सच्छता, आदि, वो सारे करने पड़ेंगे, और करना चाहिए, लेकिन उस रूप में अब उसके लिए कोई करतव्य कर्म नहीं बचा, जिस रूप में माता-पिता के लिए पुत्रों के प्रती, संतानों का, अपने माता-पिताओं के प्रती, गुरु, शिश्य, जितने भी संबंध है, जितने भी संबंध है और इनमें आपस में जो भी एक दूसरे के प्रति करतव्य कर्म था उस रूप में अब इसके लिए जो आत्म युक्त आत्मा में जिसकी स्थिती है ऐसा जो आत्म संतुष्ट व्क्ती है जो जीवन मुक्त है अब इसके लिए उस प्रकार से कोई करतव्य कर्म नहीं बचा तो यहां पर कर्मन्यता कर्मन्यता जो है उसका निश्यद नहीं है क्या कर्तव्य कर्म कब हट सकते हैं कर्तव्य कर्मों से हम कब पार प्रष्ण होता है तोड़ो से आयू में बड़े होते हैं उनके मनने एक शंक आती हैali है बता ते अच्छे आपध्वाने पृए लेलो मेरी बच्चों का और मैंने इपने बच्चों को पाला है कि मेरी बेटी कैसी फूली इसको छोड़के चले जाओ अजीब लोग है ये लो वले one-pass ले लो, one-pass ले लो, कमाल की बात है, मेरा करतव नहीं है इनके प्रति, और प्राया मा के मन में अधिक आता है, क्योंकि मा जिस प्रकृती से, अर्थात मा के पास, जो चेतना के पास, जो शरीड रूपी प्रकृती है, व पूटे को कैसे छोड़ दू भरापूरा मेरा संसार है बात तो ठीक है लेकिन जिस दिन तुछ चेत जाएगी न मा उस दिन तुझे बहुत होगा कि मुझे इसके भी पार जाना नहीं जीवन के नित्यकर्टब नहीं यह समुचि तेरी चेतन यात्रा के नित्यकर्टब नहीं इस जीवन के कुछ नमित्तिक करतम हैं निमित्य से हैं शरीर के निमित्य से हैं बस शरीर हटा तेरे सारे निमित्त समात जिस पुत्री के प्रति तु ऐसा बोध अपने भीतर ले करके आ रहे है जिस पौत्र अधी के प्रति जिस परिवार के प्रति जिसको तु भरा पुरा सं सार बता रही है। yady यदि एक बार विचार करके देख जीवन और मृत्यु दोनों पर तेरा प्रयास करना अरंब कर लिए ख्षण बर के लिए विचार करके दे कि यदि परमात्मा की व्यवस्था में मृत्ति हो जाए क्या करेगी और यदि ये इस विंके जीवित रहते हैं तो उन्हें ऐसा प्रयास करना आरंब कर लिया तो देख स्वर्ण स्वर्ग ऐसी स्थिति हो तो तस्यकार्यमन विद्यते इस रूप में इसको लेना चाहिए कर्म करने का निशेद गीता में भी नहीं है क्योंकि कर्म प्रधान कर्म को लेकर के ही तो उस रूप में कहा जाता है सग्रंथ को कि जब अर्जुन ने कर्म का त्याग कर दिया था उसी को तो केंद्रबिंदु बना कर कि एक शास्त्र या एक ग्रंत हमारे सामने मिलता है कर्म का त्याग जीवन नहीं है जीवन यदि है तो कर्म तो करना पड़े अब कर्म ये भी कर रहा है एक प्रश्न ये और कह सकते हो कि आचार जी फिर ये तो ये क्यों हो गया देखो जिसके लिए कहा ना तस्यकार्यम ना विद्यते जानते हूं वो कितना बड़ा कर्म कर रहा है अपने आपको अपने आप में स्थित करना ये सारे संसार को जीत लेने जैसी स्थिति है और उससे भी बड़ी स्थिति है ये इतना ब्रिहद इतना महान कर्म कर रहा है तो आप ये मत कहो कि ये कुछ नहीं कर रहा है ये बहुत महान कर्म कर रहा है ये सारे संसार की सार्थक्ता को सिद्ध परमात्मा ने जिसलिए ये सारी स्रिष्टी ये सारे उपक्रण चेतनाओं को दिये हैं वो उनका यथा योग की सदुपयोग कर रहा है ये वास्तों में परमात्मा को ठीक ठीक अर्चन कर रहा है वंदन कर रहा है नमन कर रहा है यह परमात्मा के दिये हुए साधनों का वास्तों में ये सदूपयोग ले रहा है किये इस जीवन की और सारी स्रिश्ठी की सार्थक्ता को इस इस शरीमें सिद्ध किया तो जब बड़े कर्तवर्य करम करते हो तो छोटे करतव्य के परती आपका जो आप भाव है वह कम होता जाता है इसलिए तो यह मत कहई है कि यह क्यों कुछ नहीं कर रहा हुए है यह लगा हुआ में जब बच्पन मेंूचे बच्चे तो छोटे छोटे बच्चे कहीं मिट्टी से बिल्ली के घर बनाते हैं, कहीं माचिस की वो खाली माचिस ले करके, कहीं उनकी रेल गाड़ी बनाते हैं, ये उनका बच्पन का एक अनुसंधान है, लेकिन वही बच्चा बड़ा होकर कि यदि कोई अलग invention करता है, कोई अलग अ जैसे यहाँ पर ये चर्चा हुई, कि जो आत्मा के लिए, स्वयम के लिए जो प्रयास कर रहा है, प्रयत्न कर रहा है, अपने में अब जो इस्थित हो गया है, जिसकी अवस्थिती स्वयम में हो गई है, अब उसके लिए छोटे छोटे अनुसंधान अब उतने महत्तपू नहीं है क्योंकि ये बड़ा अनुसंधान करता है इस रूप में अठरवा श्लोक देखिए नाइवत तस्य कृतेनार्थो ना कृतेनेह कश्चना ना चास्य सर्वभूतेशु कश्चिदर्था व्यप्ता आश्रया हूँ साथ बजगर की सोले मिठ हुए हैं एक काम करते हैं अनुपमा जी का प्रशन आया था वाट सपर मुझे इन्होंने प्रशन किया था श्लोकों को पश्चाद देखते हैं इनका प्रशन बड़ा महत्वपूर्ण और बड़ा गंभीर है इनका प्रशन था कि आचरे जी हमारे ज स्वाध्याई की इस श्रेणी में आते हैं कि हम अंतर मुखी कैसे हैं प्रशन इनका सरलसा ये था अत्यधिक व्यस्त रहते हुए हम अंतर मुखी कैसे हैं ये प्रशन है तो इस प्रशन के समाधान को आप सभी लोग ध्यान से सुनिएगा और इस प्रशन के समाधान के प्रशन है वो प्रतेक्व्यक्ति का प्रशन है हमारा भी प्रशन है हर आदमी जानना चाहता है हर मनुश्य का यहीं प्रयास रहता है कि अपने बाहर के कारियों को करते हुए विम्हें अंदर से शांत बना रहा है यानि ऐसी स्थिती क्या हो के मेरे अंदर से श हिर्शन हो जयां पर अभी आपका एक सलोप चला हुआ है का करीज दूसरे के ऊपर निर्भरता समाप्त हो जाती है अंतरिक रूप से मानाशिक रूप से और वह hm은 योगी है सन्यासी है सादक है वह स्वicação को रूआज हैं ऐसी जो कहीं सिर्फियों के विश면 विचानच संप्धें पीको हम्ابण मनुष्य कैसे प्राप्त कर सकते हैं पहली बाद तो जिस भी आत्मा को इश्वर्य कृपा से स्वयम को जानने की इश्वर को जानने की स्वयम को समझने की एक इच्छा उपस्तित हो जाती है वो साधारन या सामानने रहता ही नहीं है वो साधारन होते हुए भी असाधारन हो जाता है सामानने होते हुए भी असामानने हो जाता है तो जिसमें भी इच्छा या अपेक्षा उपस्तित हो गई है सबसे पहले तो वो अपने आपको धन्या समझे एक बाद दूसरी बात के इस चीज को करे कैसे क्योंकि योग मार्ग पर चलने का हमारा कोई अभ्यास नहीं है बहुत अधिक शास्त्रों का हमें जान नहीं है बहुत सारी योगित क्रियाओं के विशय में हमें नहीं पता तो ऐसी क्या स्थिती है जिसको जान करके या वो कौन से अफ़र्ट है जिनको करके हम इस स्थिती को प्राप्त कर सकते हैं प्रतेग मनुष्य के जीवन में दो प्रकार का संसार होता है, एक आंतरिक संसार और एक बाहिय संसार, उस व्यक्ति के दो संसार होते हैं, एक उस व्यक्ति का आंतरिक संसार होता है, और एक उसी व्यक्ति का बाहिय संसार होता है, बाहिय संसार कुन सा होता है, जिसमें रह करक कि उसे अपने कार्यों व्यवहारों को करना होता है जैसे ओफिस में वो काम करता है तो ओफिस में उसके सामने जो जो व्यक्ति उपस्तित होते हैं जो जो विशय उपस्तित होते हैं जो जो कारी उपस्तित होते हैं यह उसके बाहिय संसार का हिस्सा है घर में वो होता है तो घ संसार का हिससा है ऐसे हैं समाज कि छोन अस्थिया उसका पड़ोस है जिन जिन भी चीजों से उसका संबन होता है विभार होता है यह न है कोफिव है अब आनतरिक संसार क्या होता है यह प्रते मनुष्य को होता है मूर्ख से मूर्ख व्यक्ति का भी होता है जिसको हम कहते हैं मूर्ख से मूर्ख व्यक्ति का भी होता है कैसे उसके चित में उसके मन में उसकी स्मृतियों में उसकी बुद्धी में कुछ विशय और कुछ व्यक्ति निरंतर भूनते रहते हैं अब यह होते हैं जिनकी स्मृति आने पर जिनका विचार आने पर और फोलो होते हैं कि इस Bundesregierung आने पर जिनसे संब्रूंत कोई स्थिती उपस्तित होने पर में से सकारात्मकता उत्पन होती है तो ये आंतरिक संसार होता है हमारा अंतर मुखी होने के लिए या एकाग्र होने के लिए या अपने स्थिपियों को ठीक करने के लिए हमें इनी दोनों संसारों पर कारिय करना है आंतरिक और बाया संसार तो बाया संसार पर बहुत अधिक कारिय करना हमारे द्वारा संभव न कुछ कार्यें हम कर सकते हैं जिन लोगों से हमें लाब कम और हानी अधिक हो रहा है और उनसे हटना या उनको से दूर करना हमारे अधिकार शेत्र में भी आता है तो उनस्थितियों को हटाने का प्रयास होना चाहिए क्या हम उसको कर सकते हैं हम उसे करने में सक्षम है इस वर ने हमें उसको करने की सामर्थ है दे रखी है तो बाहिये संसार पे हम बहुत कम कारिये कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर दूसरे की भी स्थिती होती है, वहाँ पर सब कुछ करना हमारे वश में नहीं होता, दूसरे विक्तियों का भी वहाँ पर हस्तक्षेप होता है, लेकिन अब आजये आंतरिक संसार में, आंतरिक संसार पर कारिय करना बहुत सरल होता है, और उस पर हम सो प्र किस व्यक्ति विश्या से संबंदित मृत्ति वृत्ति विचार अनुमान आदी उठाना है यह पूरी तरह हमारे नियन प्रण में है अब कोई व्यक्ति हमें फोर्स नहीं कर सकता कि आप इस विश्या या इस व्यक्ति से संबंदित वृत्तिया उठाईए तो आंतरिक संसार को मैनेज करना वो हमारे स्वेम के वश में है तो सबसे पहले तो क्या करे आंतरिक संसार में से ऐसे व्यक्तियों और ऐसे विशयों की छटनी करे जो आपको प्लेशित करते हैं द्रेशित करते हैं परेशान करते हैं और ऐसे विशयों ऐसे व्यक्तियों को सम्मिलित करें जो आपको सकारात्मक्ता देते हैं प्रसन्नता देते हैं आपके कल्यान में सहायक होते हैं ऐसे विशयों को बार-बार चितने उपस्तित करें उसे संबंदित वृत्तियां उसे संबंदित स्मृतियां वो लेकर को ये करें अच्छा कब तक करें ये आंतरिक संसार की सफाई कब तक करें जब तक इस आंतरिक संसार में केवल दो ही सत्ताई उपस्तित ना रह जाए और वो दो सत्ता कौन सी है एक मैं स्वैम और एक मेरा स्वामी अठा टीश्वड अपने इस आंतरिक संसार की सफाई आज से ही प्रारब करे और इस सफाई को तब तक निरंतर करते रहें जब तक इसमें केवल ये दो सप्ताई उपस्तित ना रह जाए मैं और इश्वर यानि जब भी आपके पास समय है इवन व्यभार के कारियों को करने में भी जहांपर आपको अधिक सतर किता की आवशक्ता नहीं होती उन कारियों को करते हुए भी आप अपने आंतरिक संसार में रहना सीख लिजे और ये आंतरिक संसार आपको प्रसनता कब देगा आपको आत्म केंदरित स्थिती का लाब कब मिलेगा जब आपके आंतरिक संसार में सफाई है शुद्धी है वहाँ पे भीड नहीं है वहाँ पे विशय ऐसी सत्ताई उपस्तित नहीं है जिनके होने से आप ग्रेशित होते हो आप क्लेशित होते हो तो ये आंतरिक संसार और भाय संसार उन दोनों को समझे आंतरिक संसार की शुद्धी कीजिए और अपने आंतरिक संसार में विचरना सीखिए उसको जीना सीखिए उसमें ज बात और स्पस्ट करना चाहूंगी अभी यह प्रशन उठाया था और उसका समधान भी दिया था कि जो इश्वर है यदि उस पर ये आक्षेप को ही लगाता है कि मलादी स्थितियों में यदि इश्वर है तो दुरगंद को प्राप्ट हो जाएगा या मलिन हो जाएगा तो योग दर्शन के प्रथम पाद के द्वितिय सूत्र में आत्मा आत्मा से फिर वहां पे दोनों ची को देख लेते हैं आत्मा के गुणों को देख लेते हैं कि आत्मा में क्या ये गुण है कि कोई भी वस्तू उसको गंदा या अच्छा सुगंदित या दुरगंदित कर सकती है तो यदि नहीं कर सकती तो याक्षेप सोता है हट जाएगा तो वहां पे आत्मा के गुण दिय यह गए वो गुण क्या है चिती-शक्ति-आपरिणामिनी ,एप्रति-संक्रमा , शुग्धाचय अनन्ताचय , चिती-शक्ति Map है चेतन वह है। चेतना आत्मा है वह भी कर्मात्मा है । तो क्योंकि समादी में दोनों प्रकार की आत्माओं का ग्रहन होता है आत्मा और परमात्मा दोनों का ग्रहन होता है तो यहां पर भी दोनों के ही गुण कहे जा रहे हैं सम्मिलित रूप से यानि उन गुणों को कहा जा रहा है जो आत्मा और परमात्मा में विलकुल सेम है अलग इश्वर में भी कोई परिवर्तन नहीं आता उसके गुण कर्म स्वभाव में किसी भी स्थिती में कभी भी कोई भी परिवर्तन कोई भी बदलाव नहीं आता अपरिणाम ने और वहाँ पे एक शब्द क्या कहा है अप्रति संक्रमा आपने एक शब्द पढ़ा होगा संकर संक जो इसी में घुल मिल नहीं सकता और जो इसी में घुल मिल नहीं सकता तो यह आपरती संक्रमा जो शब्द है यह शब्द अपने कैसा है अप्रति संक्रमा तो चेटन सत्ता के साथ यह गुलना मिलना यह सब स्थिया संभव नहीं है शुद्धाच है शुद्ध कि वो नित्य शुद्ध है सदैव पवित्र है अपवित्रता की स्थित्यूस में संभव ही नहीं है क्यों नितांत शुद्ध है नित्य होता है आत्मा तो कैसा है सांत है यानि आत्मा का अंत है किस दृष्टी से स्थान की दृष्टी से क्योंकि वह एक देशी है एक स्थान के उपलब्द होता है आत्मा का अंत है वह सांत है लेकिन वह सांत होते हुए भी अनंत कैसा है काल की दृष्टी से काल के द्वारा उसका आत्मा रहने वाला है नित्य हैं तो आत्मा कैसा है काल की दृष्टी कि से अनंत है और इश्वर प्राप्ठ देज़ते से अनंत है याम के द्वारब यहां पर इश्वर कांतो हो जाएगा जहाँ पर इश्वर की प्राप्ति नहीं होगी और जो इश्वर है याणी परमात्मा है जो विशेश- आत्मा है केवल काल фильма की दुरِّ समझोगे तब ये सारे आक्षे सोता है ही हड़ जाएंगे कि इश्वर्ग को अशुदी प्राफ होती है या नहीं जो भी जिनके द्वारा भी इस प्रकार के आक्षे लगाए जाते हैं कि मुझे लगता है कि दोनों ट्रॉपिक में डिलीवर करने में सफल भी या फिर भी को बचता है तो आप कुछ सकते हैं जी हुआ है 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 अब अच्छी तरह समझाए तो आज कक्षा का भी समय हो गया है और इस कक्षा को यहीं विराम देते हैं पुष्पेंद्र रियादव जी नमस्ते आप कक्षा में बहुत विलंब से जुड़ रहे हैं इस कक्षा का समय साड़े छे बजे से साड़े साथ है तो अभी साड़े साथ हो गए तो कक्षा का तो विराम का समय अभी फिर भी प्रयास कीजिएगा कल से समय से जुड़े तो तो आज हमने केवल सत्रवेश लोकता की देखा, अठारवेश लोक को हम कल देखेंगे, और आज इस कक्षा को यहीं विराम देते हैं, कल आप से पुनाहा अगले विशय के साथ में आप सभी को प्रणाम कल संदे हैं, कल अवकाश रहेगा, कल का तात्परिया सो, कल का तात्प नमस्टेश अवकाश पिस्लेट आरावेश ए विरूर्ण निल्ड़े और आरेम अभिखाश विर लोकता की खिवलेश घ्काश विरूरेशब विरूरे टेखेंगा पूलेश